नमस्कार दोस्तों मैं हूँ डॉक्टर अमित महिश्वरी बिजनस ट्रेनर, कॉर्परेट ट्रेनर, मुटिवेशन स्पीकर एंड सी यो मैं टास ओवर्सीज लेमिटेड आप सभी का स्वागत करता हूँ आज की इंफार्मिटिव वीडियो में अगर आप अपने बिजनस में ग्रोथ चाते हैं अपने बिजनस को एक्सपेंशन की और ले जाना चाते हैं तो आपको सेल्स को फोकस करना होगा क्योंकि सेल ही एक मात्र ऐसा जरिया है जिससे आप अपने बिजनस में ज्यादा सदर रिवेन्यू ला सकते हैं ज्यादा सदर ट तो अगर हम sale को improve करना चाहते हैं तो हमें marketing strategy में परिवर्थन करना होगा मतलब जादा सेदा लोगों तक अपने product की information को पहुचाना होगा और product की information को पहुचाने के तरीके क्या है हम traditional method भी इस्तिमाल कर सकते हैं हम modern method भी इस्तिमाल कर सकते हैं traditional method क्या है जैसे आपके leaflets हैं, newspaper advertisement, brochures, boards, hoarding, wall paintings यह वो तरीके हैं जो traditionally पहले इस्तिमाल किये जाते थे इसका भी बहुत बड़ा impact consumer के mind पर पढ़ता है कहते हैं न जो दिखता है वो बिखता है इसलिए offline और traditional method से भी हमें हमारे business को market करना चाहिए, advertise करना चाहिए ताकि ज़्यादा सा लोगों तक हमारे product और services की information पहुँचे और हम उनको target करके ज़्यादा sale volume generate कर सके इसके अलावा दूसरा जो महत्वपून कदम है जितने भी आपके existing buyer हैं, उन buyers की list ज़रूर बनाएं और उन buyers से contact करें कि sir आप हमारे product या services से satisfy हैं तो मुझे 5 references दीजिए जब आप अपने existing buyer से references मांगते हैं तो उससे मिलने वाला reference बहुत बहुत बहुतरीन होता है क्योंकि उस व्यक्ति की credibility भी उसके अंदर जुड़ी होती है और वो reference भी आपको sale बढ़ाने में बहुत अधिक मदद करता है इसके अलावा हम digital marketing का इस्तिमाल करके भी बहुत अधिक lead generate कर सकते हैं और leads को regular follow करके ठीक तरीके से product information देकर अपने outlet पर invite करकर उनके साथ deal कर सकते हैं जो sales के volume को बढ़ाने में बहुत महत्वपुन कदम निभाता है इसके अलावा सबसे important बात क्या है कि यदि आप अपने sales को तीजी से boom करना चाहते हैं तो आपको बहुत सारे ऐसे platform हैं जहां अपनी company को list करना होगा ताकि ज़्यादा से दा buyer आपके products को देख सकें आपकी company के बारे में जान सकें और आपको contact कर सकें आज मैं आपको बताता हूँ 5 ऐसी topmost websites जहां पर आप अपने product को ये दिल लिस्ट करते हैं तो नया buyer आपको contact करता है और sales conversion में आपकी sales की जब उन्हें follow करती है तो वो lead mature होती है जैसे सबसे पहले अपनी company को इंडिया मार्ट, trade इंडिया, exporter इंडिया, alibaba और just dial पर ज़रूर register करें यहां से होगा क्या कि जब आप यहां registration करेंगा और कोई भी buyer इनकी site पर land करेगा और search करेगा आपके product या service को तो आपकी company की information भी वहां उन्हें दिखाई देगी यह भी एक तरीका है कि हम social media platform के जरिए भी अपने business को grow कर सकते हैं मतलब आप अपने product या services की information या अपनी company की information facebook, linkedin, twitter, instagram इन सभी platform के जरिए भी आप advertise कर सकते हैं और जब आप advertise करेंगे तो ज़्यादा स्यदा calls incoming होगी और जितनी ज़्यादा leads incoming आपके पास होगी उतने ज़्यादा chances ज़्यादा sales generate करने के होगे friends इसके अलावा अगर आपका business एक systematic business है मतलब आपने अपने business को एक system oriented business बना रखा है develop किया हुए आपने अपना proposal तो आप dealership के माधियम से, distributorship के माधियम से, C&F के माधियम से या franchisee distribution system के माधियम से आप बहुत सारे sales units, sales outlets डिजाइन कर सकते हैं, बना सकते हैं जहांसे आपको मिलने वाला sales का volume एक recurring revenue model के रूप में भी काम करेगा कहते हैं कि जब हम direct end user से contact करते हैं और हमारा product इस तरह का होता है, जो one time वो buy कर रहा है तो यहाँ पर recurring revenue नहीं आता मतलब एक ही buyer बार-बार उस product को नहीं खरीता इसलिए जरूरी है अपने dealer, distributor, C&F या franchisee module को develop करने की ताकि जब buyer वहाँ से खरीदे, पर आपको एक recurring revenue model के रूप में आपका business बढ़ता रहे इसके अलावा आप multi units, company operated units भी बना सकते हैं मान लिजे आपकी shop एक North India में है, तो आप एक South India, एक West India, एक मनलब अलग-अलग राजियों में भी आप अपने outlets बना के, खुद के company and operated outlets भी बना कर अपने sale के volume को बढ़ा सकते हैं तो friends, ये थे वो कुछ ऐसे तरीके, जिनका इस्तिमाल करके, आप अपने sales volume को बढ़ा सकते हैं यदि आपको लगता है कि इसके अलावा कुछ और तरीके भी हैं, तो मुझे comment box में लिखकर बताएं इसके अलावा अगर आप बिना investment के business करना चाहते हैं, बिना investment लगाए, आप ऐसे business की opportunity को देख रहे हैं जिसमें आप अच्छी income कमा सकें, तो आप Metas Overseas Limited के associate partner बनके भी बहुत अच्छा revenue generate कर सकते हैं और ये business है stainless steel modular kitchen का, तो आप दिये वे नंबर पर अपना नाम, city और qualification हमें whatsapp करें और हमारी team सारी information whatsapp के माध्यम से आपको भेज देगी, स्वस्त रहें, मस्त रहें, मैं डॉक्टर अमित महाईश्वरी, आपके सुनरे बविश्य की कामना करता हूं, जै हिंद, जै भारत